मध्योप्रदेश में वेक्सिनेशन अभ्यान के चलते लोगों को दूसरा डोज लगाया जा रहा है। महीं प्रदेश में डेल्टा प्लस वेरियंट के 32 नए मामले सामने आए हैं जिससे सरकार की चिंता बढ़ा दी है। इसी को लेकर स्वास्य मंतरी डॉक्टर प्रभराम चौधरी ने कहा कि वेक्सिनेशन केंदरों पर जितनी वेक्सिन उपलब्द होती है उतने लोगों को वेक्सिनेशन के लिए बुलाया जाता है। इसके अलावा डेल्टा प्लस को लेकर उन्होंने कहा कि सरकार पूरा ध्यान रख रही है। सभी लोग गाइड लाइस का पालन करें और टीका जरूर लगवाएं। इसके अलावा ग्राम क्राइसिस कमेटी के सदस्तों से भी बातीत जिसे सब लोग साधानी बरते रहे हैं। साधानी सबसे बड़ी सुरक्षा है इसलिए सब लोगों को इसको पालन करना है।